कैसे हैं आप लोग, कैसी चल रही है पढ़ाई? आशा करता हूँ आप लोगों की पढ़ाई बहुत बढ़िया चल रहा होगा। आज हम लोग डिस्कस करेंगे class 8 का हिस्ट्री का chapter 2, that is trade to territory. इसमें हमने बहुत सारी वीडियो जो है बनाया हुआ है और इस पोर्शन में हम देखेंगे कंपनी आर्मी, कंपनी ने जो है अपनी आर्मी को कैसे स्ट्रेंथन किया, क्या रिफॉर्म्स किया, इस ट्यूटोरियल क्लास में हम लोग ये देखेंगे। जिन बच्चों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि वीडियो टाइमली मिलता रहेगा और मेरे को भी मोटिवेशन मिलेगा। और जो भी चैप्टर्स हम फिनिश करते हैं, हमारा एक साइट है W W W dot full expand dot com, इस पे हम exercise के आंसर को अपलोड कर देते हैं। वहाँ से जा कर के आप लोग exercise के आंसर को जो है लिख सकते हैं और टाइमली अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम देखेंगे, इस क्लास में हम लोग देखेंगे द कंपनी आर्मी, कंपनी ने कैसे अपनी आर्मी को स्ट्रेंथन किया। तो colonial rule in India brought in some new idea of administration and reforms. जैसा कि हम लोग पहले पढ़ चुके हैं कि कॉलोनियल रूल में जो है बहुत सारे एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस हुए थे, but its power rested on military strength. लेकिन जो इसका power था, जो कंपनी का power था, जो है वो मिलिट्री स्ट्रेंथ पे डिपेंड करता था, क्योंकि कोई भी जो है टेरिटरी उनके बिजनेस में हर्डल्स होती थी तो वो जो है मिलिट्री अटैक से जो है उसको अपने कब्जे में ले लेते थे और अकॉर्डिंगली जो है अपने हिसाब से जो है चीज़ों को करते थे। तो the Mughal army was mainly composed of cavalry. पहले जो मुग़ल आर्मी जो था उसमें कैवलरी होता था। कैवलरी जो है होता है, इसमें ट्रेंड सोल्जर्स होते हैं जो हॉर्स बैक, मतलब कि घुड़सवारी जो है आप लोग उसको हिंदी में घुड़सवारी बोल सकते हैं। तो कैवलरी होते थे उसमें और होते थे इन्फेंट्री, ठीक है, ये पैदल सेना, ठीक है। और इसके बाद होते थे आर्चरी। आर्चरी मतलब होता है तीरंदाजी, मतलब तीर कमान से लड़ने वाले। तो ये जो मुग़ल की जो सेना थी वो मेनली इस पे डिपेंड थी, कैवलरी, इन्फेंट्री एंड आर्चरी, ये जो है, and the use of sword, और तलवार का जो है वो लोग यूज करते थे। तो इसमें ये मेन जो है उनका पार्ट था। एंड इसमें the cavalry dominated the army and the Mughal state, ठीक है, और उसको जो है कैवलरी जो है ज़्यादा डोमिनेट करती थी, मतलब कि लार्ज संख्या में जो है कैवलरी जो है उसमें होते थे।
And need not and, uh, and did not feel the need to have a large professional trained infantry. उनको जो है बहुत ट्रेंड इन्फेंट्री की ज़रूरत नहीं था, वो जो है कैवलरी पे जो है ज़्यादा डिपेंडेंट थे। The rural areas had a large number of armed peasants and the local zamindars often supplied the Mughals with पैदल सोल्जर्स। ये जो है जो जमींदार्स वगैरह थे वो जो है उनको जो है पैदल सेना का जो है सप्लाई करते थे। पीजेंट्स वगैरह किसान थे उनको जो है वो लोग थोड़ा ट्रेंड कर देते थे। तो इस तरह से जो है ये मुग़ल की आर्मी जो है उसमें काम करती थी। अब हम लोग इसमें देखेंगे कि चेंज इसमें कैसे चेंज हुआ। तो a change occurred in the eighteen century when Mughal successor, successor states like Awadh and Banaras started recruiting peasant into their armies and training them as professional soldiers. तो वहाँ से जो है चेंज आना स्टार्ट हुआ। तो क्या चेंज हुआ कि the East India Company adopted the same method when it began recruitment for its own army. जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी आर्मी बनाया तो इसी स्ट्रेटजी को उन्होंने फॉलो किया। उन्होंने भी पीजेंट्स वगैरह को जो है भर्ती किया, ठीक है, एंड बाद में उनको ट्रेंड किया। Which came to be known as sepoy army from the Indian word sipahi. सिपाही जो है हम लोग इंडियन वर्ड सिपाही है, उसमें उन लोगों ने उसको सिपोय का जो है नाम दिया। From the Indian word sipahi meaning soldiers, इनका मीनिंग था सोल्जर्स, ठीक है। तो ये जो है उन्होंने चेंजिंग किया। As warfare technology change from 1820, और 1820 से जो है पूरी वारफेयर जो है टेक्नोलॉजी जो है चेंज हो गई। इसमें जो है फिर बंदूक वगैरह जो है इसमें आ गए, तो उसको हम लोग देखेंगे। As warfare change from 1820 the cavalry recruitment of the company company's army declined. जो घुड़सवार सेना थी वो जो है धीरे धीरे उनकी संख्या जो है कम होने लगी। This is because the British Empire was fighting in Burma, Afghanistan and Egypt. ठीक है, वो जो है बर्मा में भी लड़ाई कर रहे थे, अफगानिस्तान में भी, एंड जैसा कि हम लोग सोचते कि अफगानिस्तान में जो है एंड इजिप्ट में भी। Where soldiers were armed with musket. Musket क्या था कि जो है a heavy gun use by infantry soldier. तो वन टाइप ऑफ जो है गन था, हैवी गन जो है मस्कट उनको दिया गया था, ठीक है। Musket and match locks, मैचलॉक्स क्या था? मैचलॉक्स भी तो है an early type of gun in which the powder was ignited by the match. जो है उसको इग्नाइट करने के लिए, उसको जलाने के लिए, एक्सप्लोजन के लिए जो है मैच स्टिक की ज़रूरत पड़ती थी। तो इसका जो है यूज हो रहा था, तो इसके लिए जो है पैदल सेना की ही ज़रूरत थी। The soldiers of the company army had to keep pace with changing military requirement and its infantry regiments now became more in important. तो अब जो है कैवेलरी जो है डिक्लाइंड हो गया, ठीक है, 1820 के बाद जो है कैवेलरी डिक्लाइंड हो गया और उसमें इन्फेंट्री का इम्पोर्टेंस जो है बढ़ गया। और जो अंग्रेज़ों ने इसी इन्फेंट्री के रिक्रूटमेंट पे जोर दिया। And in the early nineteen century the British began to develop a uniform military culture. उन्होंने एक यूनिफॉर्म मिलिट्री कल्चर का स्टार्ट करने की कोशिश किया, जिसमें कि जैसे कोई भेदभाव नहीं होगा, इरिस्पेक्ट ऑफ रिलीजियस कास्ट, और, और उनको एकदम प्रोफेशनल जो है सोल्जर्स चाहिए थे। Increasingly subject to European style, training, drill and discipline that regulated their life far more than before. Often this created problems since caste and community feeling were ignored. इसमें क्या था, कास्ट एंड रिलीजियस जो फीलिंग थी उसको इग्नोर कर दिया गया था, ठीक है, कि इससे कोई मतलब नहीं है, अ, जो है सोल्जर्स को। Could individual so easily give up their caste and religious feeling? क्या ऐसा हुआ था? नहीं, ऐसा नहीं हो पाया। इसीलिए बाद में चल के 1857 का रिवोल्ट हुआ था, जिसको हम लोग आगे जो है अभी, अ, पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट टू नेक्स्ट में है। Could they see themselves only as soldiers and not a member of community? क्योंकि कोई भी सोल्जर्स होता है तो वो एक जो है कम्युनिटी का मेंबर भी होता है, कुछ उसका अपना एग्जिस्टेंस होती है, कुछ फीलिंग्स होती हैं, कुछ रिलीजियस होती है, जो कि उसको भी ध्यान में रखना पड़ता है। तो what did the sepoy feel, how did they react to the changes in their lives and the their identity. तो इस सब की वजह से उनके फीलिंग्स पे चोट आई। एक तो कास्ट पे उनका जो है चोट आया, ठीक है, उनके रिलीजन्स पे जो है चोट आया। इसकी वजह से जो है आगे चल कर के जो है बहुत प्रॉब्लम हुआ, ठीक है, इसके आगे चल के जो है उनको बहुत प्रॉब्लम हुआ और इसीलिए उन्होंने रिवोल्ट किया, जिसको 1857 का रिवोल्ट माना जाता है। और ये बहुत बड़ा रिवोल्ट था, जिसको हम, अ, आगे आने वाले चैप्टर्स में पढ़ेंगे। तो इस तरह हमने ये देखा कि कैसे जो है कंपनी ने अपना जो है आर्मी का स्ट्रेंथन किया। तो इस वीडियो में इतना ही। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वीडियो आप लोगों को टाइमली मिलता रहेगा। Thank you.